हेलो फ्रेंट वेल्कम बैक टू माई जानल देखें फ्रेंट साथ मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूए एक ब्यूटिफुल मौरे रिजाइन उसके लिए हमने तीन इंच की मौरी तयार कर लिए और अब हम दो-दो इंच की गैप में निशान लगाएंगे और उपर साइड नीचे वाले की सीद में निशान नहीं लगानी है नीचे वाले से थोड़ा तिर्चा एक इंच की गैप में लगा दीजिए और उसके बाद बाकि वही दो-दो इंच की गैप में ही निशान लगाएंगे और अब हमें इस तरह से ये तिर्ची स्लाई लगाने है ऐसे उपर वाली स्लाई पर से जाते हुए फिर से ये तिर्ची स्लाई और अब नीचे वाली स्लाई पर से जाते हुए फिर से ऐसे ही तिर्ची स्लाई इसी तरह से हमें इसे कंप्लीट कर लेंगे और आप पोहरी के सेंटर में इसीदी सिंपल सेलाएं लगादेंगे और रही जो बूक्स बनने हैं इसे प्लाई हूए इतना सिंपला लगा को यह देखी तरीआ ये करने Джesshaz अब यह जो बुक्सिस के अंदर हमने तेशी शिलाय लगाई थी इस पर थोड़ थोड़ा बलाई देते हुई इस तरह से शिलाय लगा देनी है और अब यहां इस कोने में हम यह ऐसा डिजाइन बनाएंगे यह दीखी छोटा सा ट्रेंगल बनाएंगे ऐसा और इसके अंदर ए तिरसी सलाय हैं के अंदर साइड गुलाई में ऐसी सलाय लगा कर यह डिजाइन बनाएंगे और अब उपर साइड इस कोन में फिर से वही डिजाइन बनाएंगे जो हमने छोटा से ट्रेंगल बनाया था वही ट्रेंगल हम यहां भी बनाएंगे और इसके अंदर पिक छोटी सबस्ताइब आप से बनाते हुए हम अपना यह डिजाइन कमप्लीट कर लेंगे यह देखे इसे हमारे डिजाइन कमप्लीट हो गये हैं अगर आपको हमारे डिजाइन पसंद आथा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शियर कीजिए और इसी तरह की बीटी फूर जाइंस तेखनी के लिए मेरे चैनल कास से कास को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबान अब बिल्कुल मत भूले गता कि आने वाली हर वीडियो की नटिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सगी थैंक्यू थैंक्स वर वोचिंग